हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल BR Guruji में। इस वीडियो में हम राजस्थान gk के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आगामी जितनी भी एग्जाम है, स्टेट लेवल की जितनी एग्जाम होती है, उसके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा। और इससे जुड़ी और ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न है, राजस्थान के किस भौतिक क्षेत्र में मुकुंदरा की पहाड़ी स्थित है? राजस्थान का कौन सा भौतिक क्षेत्र है जहाँ पर मुकुंदरा की पहाड़ी स्थित है? ऑप्शन है शेखावाटी प्रदेश, हाड़ौती पठार, दक्षिणी अरावली या माही बेसिन। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, हाड़ौती का पठार। हाड़ौती के पठार में मुकुंदरा की पहाड़ी स्थित है। हाड़ौती के हाड़ौती क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं? बारा, बूंदी, कोटा और झालावाड़। ठीक है, ये हाड़ौती के पठार में। ठीक है, यहाँ पर क्या है? मुकुंदरा की पहाड़ी स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मरुभूमि की कोकिला किसे कहते हैं? मरुभूमि की कोकिला किसे कहते हैं? गौरीबाई, मांगीबाई, बन्नो बेगम या अल्लाह जिलाबाई। तो मरुभूमि की कोकिला किन्हें कहा जाता है? अल्लाह जिलाबाई को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करते हैं? ऑप्शन है राष्ट्रपति, राज्यपाल, प्रधानमंत्री या मुख्य न्यायाधीश। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करते हैं? इसका सही उत्तर है राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर का निर्माण किसने करवाया? जयपुर का निर्माण किसने करवाया? करणी सिंह, जय सिंह द्वितीय, मान सिंह या अनोप सिंह। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? जय सिंह द्वितीय। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। जय सिंह द्वितीय ने जयपुर का निर्माण करवाया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल बादशाह शाहजहां के समय से प्रसिद्ध नाहर नृत्य की परंपरा कहाँ प्रचलित है? एक तो नाहर नृत्य कहाँ किया जाता है और किनके समय से प्रचलित है? मुगल बादशाह जहाँ शाहजहां के समय से प्रचलित है। ऑप्शन है चोमू, मांडलगढ़, किशनगढ़ या चाकसू। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? मांडलगढ़ भीलवाड़ा में। मांडलगढ़ कहाँ पर है? भीलवाड़ा में नाहर नृत्य किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन है राज्यपाल, राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद, मंत्री परिषद। इसके अलावा राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष है। इसके अलावा राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष है। ठीक है, लोक जो महाधिवक्ता है, इनकी नियुक्ति किनके द्वारा की जाती है? जो महाविद्यालयों के कुलाधिपति व कुलपति होते हैं उनकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लिया जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है? ऑप्शन है मांदल, तासा, जंतर या नगाड़ा। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, मुहर्रम में तासा वाद्य यंत्र काम में लिया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसी वाकल नदी का उद्गम कहाँ से होता है? ऑप्शन है फुलवारी की नाल, विंध्याचल पर्वत, गोगुंदा पहाड़ी या अरावली पर्वत श्रृंखला। तो मानसी वाकल नदी का उद्गम कहाँ से होता है? फुलवारी की नाल। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। फुलवारी की नाल कहाँ पर है? उदयपुर में। और मानसी वाकल नदी अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदी तंत्र में शामिल है। ठीक है, मानसी मानसी वाकल नदी का उद्गम कहाँ से होता है? फुलवारी की नाल, उदयपुर से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बासी दुगारी कहाँ स्थित है? पवित्र तीर्थ स्थल बासी दुगारी कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बीकानेर, नागौर, झालावाड़ या बूंदी। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? बासी दुगारी कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर डी, बूंदी में बासी दुगारी पवित्र तीर्थ स्थल है लोक देवता रामदेव जी का। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरोही की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? सिरोही में जो पहाड़ियाँ हैं उनको स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? ऑप्शन है बोराट, बाखर, गिरवा या छप्पन। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? इसका right answer option number B, Sirohi की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में बाखर कहा जाता है। बोराट की अगर मैं बात करूं तो उदयपुर और डूंगरपुर के मध्य की जो पहाड़ियां हैं, डूंगरपुर के मध्य की जो पहाड़ियां हैं उनको क्या कहा जाता है? भोराट कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किस धारा में वर्णित है? राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किस धारा में वर्णित है? ऑप्शन है धारा तेईस, धारा इक्कीस, धारा पच्चीस या धारा चौबीस। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? धारा इक्कीस। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। धारा इक्कीस में राज्य मानवाधिकार आयोग के, के गठन का प्रावधान है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है? राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है? मुख्य न्यायाधीश, मुख्य सचिव, मुख्यमंत्री या राज्यपाल। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? कार्यकारी अध्यक्ष कौन होते हैं? राज्यपाल। कार्यपालिका का प्रमुख भी होता है राज्यपाल, कार्यपालिका के प्रमुख भी होते हैं। इन्हें नाम मात्र के प्रमुख भी कहा जाता है क्योंकि इनके नाम से अनुच्छेद एक सौ छियासठ के तहत मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद क्या करती है, इनके नाम से सारे कार्य करती है राज्य के। तो कार्यकारी कार्यकारी अध्यक्ष कौन होते हैं? राज्यपाल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामस्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है?
ऑप्शन है शाहपुरा भीलवाड़ा, नाथद्वारा राजसमंद, गलताजी जयपुर या तालवा मुकाम बीकानेर। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? Shahpura Bhilwara, option number A, Shahpura Bhilwara Ramsnei संप्रदाय की प्रमुख पीठ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप सागर बांध कौन सी नदी पर स्थित है? राणा प्रताप सागर बांध कौन सी नदी पर स्थित है? ऑप्शन है चंबल नदी, बनास नदी, कोठारी नदी और माही नदी। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी पर है। कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। चित्तौड़गढ़ में राणा प्रताप सागर बांध बनाया गया है। और जो चंबल प्रोजेक्ट के अंतर्गत सबसे ज़्यादा जो जल विद्युत का उत्पादन किया जाता है, लगभग एक सौ बहत्तर मेगावोल्ट जल विद्युत का जो उत्पादन किया जाता है वो राणा प्रताप सागर बांध से ही किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रवाह कितने रूप में पाया जाता है? राजस्थान में जो अपवाह तंत्र पाया जाता है वो कितने रूपों में पाया जाता है? तीन, दो, चार या पाँच। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, तीन रूप में पाया जाता है। कौन कौन सा? आंतरिक अपवाह तंत्र, लगभग साठ परसेंट तो आंतरिक अपवाह तंत्र पाया जाता है। सत्रह परसेंट के आसपास पाया जाता है अरब सागर की ओर जल ले जाने वाला अपवाह तंत्र, और तेईस परसेंट के आसपास पाया जाता है बंगाल की खाड़ी की ओर जल ले जाने वाला अपवाह तंत्र। तो राजस्थान में कितने प्रकार, कितने रूप में प्रवाह तंत्र पाया जाता है? तो तीन रूप में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र का हिस्सा नहीं है? कौन सी ऐसी नदी है जो बंगाल की खाड़ी की ओर अपना जल लेकर नहीं जाती है? ऑप्शन है बनास नदी, चंबल नदी, बेड़च नदी या माही नदी। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी, माही नदी अरब सागर तंत्र की एक नदी है। अरब सागर तंत्र की एक नदी है। कहाँ से इनका उद्गम होता है? इसका उद्गम होता है मेहद झील मध्य प्रदेश से, बांसवाड़ा डूंगरपुर प्रतापगढ़ में बहती हुई गुजरात में चली जाती है। और बनास की अगर मैं बात करूं तो खमनोर की पहाड़ियाँ राजसमंद से निकलेगी और ये अपना जो रामेश्वरम घाट है सवाई माधोपुर में, वहाँ चंबल में मिल जाएगी। चंबल नदी जाना बाबा पहाड़ी मध्य प्रदेश से आई, इटावा यूपी में अपनी उसमें यमुना में मिल जाएगी। और बेड़च नदी की अगर मैं बात करूँ तो ये भी एक बनास की सहायक नदी है। इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में बीहड़ क्षेत्र किस जिले में है? ऑप्शन है बांसवाड़ा, करौली, जालोर या बीकानेर। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बीहड़ क्षेत्र कहाँ पर है? करौली में। करौली को बीहड़ की रानी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बीहड़ की रानी भी कहा जाता है। और बीहड़ क्षेत्र की बात करूं तो जो चंबल नदी प्रवाहित होती है तो उत्खात भूमि ऊपर अपरदन करती है। उबड़ खाबड़ भूमि का जो प्रवाह क्षेत्र है वो उबड़ खाबड़ है, जिसे क्या कहा जाता है? बीहड़ क्षेत्र कहा जाता है। सबसे ज़्यादा सवाई माधोपुर में है बीहड़ क्षेत्र, और बीहड़ की रानी पूछे तो करौली को कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य निर्वाचन आयोग का उल्लेख कौन से अनुच्छेद में मिलता है? राज्य निर्वाचन आयोग का उल्लेख कौन से अनुच्छेद में मिलता है? ऑप्शन है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ए, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस आई, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस वाई। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? राज्य निर्वाचन आयोग का उल्लेख कौन से अनुच्छेद में मिलता है? अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? ऑप्शन है श्री एम डी कोरोनी, श्री इंद्रजीत महंती, श्री अमरजीत सिंह या श्री एन के जैन। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? राजस्थान के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? श्री एम डी कोरोनी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेगिस्तान का जल महल किसे कहते हैं? रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है? बाटाडू कुआ, रानी जी बावड़ी, सारड़ा बावड़ी या चांदना नलकूप। तो राजस्थान का जल महल किसे कहा जाता है? बाटाडू का कुआं कहाँ पर है? बाड़मेर में। रानी जी की बावड़ी, सारडा और चांदना नलकूप को थार का गढ़ा कहा जाता है। थार का गढ़ा कहा जाता है, कहाँ पर है? जैसलमेर में। ठीक है, तो राजस्थान का रेगिस्तान का जल महल किसे कहते हैं? बाटाडू कुआं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया है? कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया है? चार बार, तीन बार, पांच बार या दो बार? तो राजस्थान में अब तक चार बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लांगुरिया गीत कौन सी लोक देवी से संबंधित है? ऑप्शन है केला देवी, जीण माता, करणी माता या दधिमती माता। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? केला देवी, करौली। केला देवी का मंदिर कहाँ बना हुआ है? करौली में। जीण माता का मंदिर सीकर में। जीण माता के जो गीत होते हैं सबसे लंबे गीत जीण माता के हैं। करणी माता का कहाँ पर है? देशनोक बीकानेर में। चूहों की देवी है ये, देशनोक बीकानेर में इनका मंदिर बना हुआ है। और दधिमती माता का मंदिर कहाँ पर है? गोट मांगलोद नागौर में। गोट मांगलोद नागौर में। अध्रेश्वरी माता भी इनको कहा जाता है। हो गया। तो लांगुरिया गीत कौन सी लोक देवी से संबंधित है? केला देवी से। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में अत्यार्द्र जलवायु कहाँ मिलती है? राजस्थान में अत्यार्द्र जलवायु मिलती है पश्चिमी भाग, दक्षिणी पूर्वी भाग, दक्षिणी भाग या पूर्वी भाग। तो इसका राइट आंसर है दक्षिणी पूर्वी भाग में अत्यार्द्र जलवायु मिलती है। पश्चिमी भाग में शुष्क व अर्ध शुष्क, शुष्क व अर्ध शुष्क मिलती है। ठीक है, आर्द्र जलवायु पूर्वी भाग में मिलती है आर्द्र जलवायु। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाणगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? ऑप्शन है सेवर पहाड़ी, बेराट पहाड़ी, उदयनाथ पहाड़ी या खंडेला पहाड़ी। तो बाणगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? इसका राइट आंसर है बेराट की पहाड़ी, जयपुर से। कहाँ प्रवाहित होती है बाणगंगा नदी? जयपुर, दौसा और भरतपुर। जयपुर, दौसा और भरतपुर में ये नदी प्रवाहित होती है। सेवर की पहाड़ियों से साबी नदी का उद्गम होता है। अंतःप्रवाह की एक नदी है। साबी नदी कहाँ कहाँ प्रवाहित होती है? जयपुर और अलवर जिलों में साबी नदी प्रवाहित होती है और नजफगढ़ का नाला भी कहते हैं साबी नदी को। उदयनाथ की पहाड़ियों की बात करूं तो यहाँ से रूपारेल नदी का उद्गम होता है। कहाँ कहाँ मोती झील का निर्माण यही रूपारेल नदी करती है, उदयपुर और भरतपुर में। और खंडेला की पहाड़ियों से कौन सी नदी है? कांतली नदी, जो पूर्ण राजस्थान में प्रवाह के आधार पर राजस्थान के सबसे लंबी अंतः प्रवाह की नदी है। ये कहाँ कहाँ प्रवाहित होती है? सीकर और झुंझुनू।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेमद आभूषण पहना जाता है। मेमद कहाँ पहना जाता है? सिर पर, पैरों में, हाथ में या कान में? तो इसका राइट आंसर है मेमद आभूषण सिर पर पहना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान एकीकरण में कितना समय लगा? राजस्थान का जो एकीकरण हुआ था उन्नीस सौ अड़तालीस, अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस से लेकर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक, उसमें कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन, दो वर्ष सात माह है चौदह दिन, आठ वर्ष ग्यारह माह है अठारह दिन। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। कब से कब से होता है? अट्ठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस से लेके अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस से लेके एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक सात चरणों में राजस्थान का एकीकरण होता है। ठीक है, इस समय की अगर मैं बात करूँ, दो वर्ष ग्यारह माह है अठारह दिन, इसमें राजस्थान का संविधान बन, सॉरी भारत का संविधान बनता है। इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाहरगढ़ किला स्थित है। नाहरगढ़ का किला कहाँ स्थित है? जालोर, जयपुर, सवाई माधोपुर या अजमेर? तो नाहरगढ़ का किला कहाँ स्थित है? राइट आंसर कौन सा है? जयपुर। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर पर अलाउद्दीन खिलजी ने कब आक्रमण किया? ऑप्शन है तेरह सौ आठ में, तेरह सौ एक में, तेरह सौ तीन में या तेरह सौ ग्यारह में। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? रणथंभौर पर अलाउद्दीन, रणथंभौर पर पूछ रहा है तो कौन सी सन में किया था? तेरह सौ एक में। हमीरदेव चौहान, हमीरदेव चौहान उस समय यहाँ के शासक थे, हमीरदेव चौहान और अलाउद्दीन खिलजी के मध्य तेरह सौ एक में रणथंभौर का युद्ध होता है। ठीक है, तेरह सौ तीन में कहाँ पर आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी? चित्तौड़गढ़ पर, रावल रतन सिंह वो पद्मिनी वाला। ठीक है, इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे लोकप्रिय फड़ कौन से लोक देवता की है? सबसे लोकप्रिय फड़ कौन से लोक देवता की है? पाबूजी, रामदेव जी, हड़बूजी या तेजाजी? तो राजस्थान के सबसे लोकप्रिय लोक देवता पूछे तो वो तेजाजी है, पर सबसे लोकप्रिय फड़ है पाबूजी की। ऑप्शन नंबर ए। रायका या रेबारी जाति, रेबारी जाति के लोग जो होते हैं ऊँट पालक ये जाति होती है, पाबूजी को भी ऊँटों के लोक देवता कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल की योग्यता से संबंधित अनुच्छेद है। ऑप्शन है एक सौ चौवन, अनुच्छेद एक सौ सत्तावन, अनुच्छेद एक सौ पचपन या अनुच्छेद एक सौ तिरसठ। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? योग्यता से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद एक सौ सत्तावन। अनुच्छेद एक सौ चौवन की बात करूँ तो राज्यपाल की कार्यपालिका की शक्ति का राज्यपाल प्रमुख होता है, अनुच्छेद एक सौ चौवन से संबंधित है। एक सौ पचपन की बात करूँ तो राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। एक सौ तिरसठ की बात करूँ तो राज्यपाल की स्वविवेकी शक्तियाँ।
मतलब वो शक्तियाँ जिनके लिए राज्यपाल को मंत्रिपरिषद या मुख्यमंत्री की सलाह मशवरे की कोई ज़रूरत नहीं है, वो शक्तियाँ हैं अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुर्मेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? धुर्मेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? जैसलमेर, सिरोही, बाड़मेर या सवाई माधोपुर। तो धुर्मेश्वर महादेव का मंदिर कहाँ बना हुआ है? सिवाड़ सवाई माधोपुर। कहाँ पर? सिवाड़ सवाई माधोपुर पर। और ये ऐसा एक यहाँ पर ऐसा शिवलिंग बना हुआ है जो बारह महीने जल में रहता है, महीने जल में रहता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, झीलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। ऑप्शन है जयपुर, अजमेर, उदयपुर या माउंट आबू। तो राइट आंसर कौन सा है? झीलों की नगरी नाम से किसे जा, जाना जाता है? उदयपुर को। उदयपुर में कौन कौन सी झीलें हैं? उदयपुर में जैसे अपनी हो गई जयसमंद झील, जयसमंद झील है, पिछोला झील है, जयसमंद है, पिछोला झील है, फतेह सागर झील है, ठीक है। ये सारी झीलें कहाँ पर है? उदयपुर में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेजा बांध कौन से जिले में स्थित है? ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, टोंक, कोटा या भीलवाड़ा। तो राइट आंसर कौन सा है? मेजा बांध कौन से जिले में है? भीलवाड़ा में है। कौन सी नदी पर है? कोठारी नदी। कोठारी बनास की एक सहायक नदी है। कहाँ से आती है कोठारी? दिवेर की पहाड़ियाँ राजसमंद से इसका उद्गम होता है, राजसमंद से इसका उद्गम होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? ऑप्शन है राजसमंद झील, जयसमंद झील, पुष्कर झील या पिछोला झील। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? सबसे बड़ी जो मीठे पानी की झील है वो कौन सी है? जयसमंद झील। कहाँ पर है? उदयपुर में। पुष्कर झील अजमेर में हो गई, पिछोला भी उदयपुर में है, और राजसमंद भी कहाँ पर, राजसमंद कहाँ पर है? राजसमंद में। तो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? जयसमंद झील। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में कठपुतली कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन है राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ या भीलवाड़ा। तो राइट आंसर कौन सा है? कठपुतली कला कहाँ की है? उदयपुर में। नट या भाट जाति के लोग अरडी अरडू की जो लकड़ी होती है उससे क्या बनाते हैं? कठपुतली। ठीक है, तो राजस्थान में कठपुतली कला कहाँ की प्रसिद्ध है? उदयपुर की। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारवाड़ में दामणी क्या है? दामणी क्या है? ओढ़नी का एक प्रकार, राजस्व कर, कलात्मक जूतियाँ या सिंचाई का औजार। तो मारवाड़ में दामणी क्या है? ओढ़नी का एक प्रकार। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है? ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जो सबसे छोटा है? मुकुंदरा हिल स्टेशन, राष्ट्रीय मरु उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान या रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। तो सबसे छोटा कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान सबसे छोटा है और सबसे बड़ा पूछे तो राष्ट्रीय मरु उद्यान। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा की गणपूर्ति कितनी है? ऑप्शन है कम से कम एक बटा दस, कम से कम दस, कम से कम एक बटा तीन या कम से कम तीस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कम से कम।